Hello students, welcome my YouTube channel drawing 78। बच्चों, आज की वीडियो में लोग सीखेंगे लाल कनेर के पुष्प कलियों एवं पत्तियों पर आधारित एक आलेखन बनाना, जो कि 16 सेंटीमीटर व्यास वाले वृत्त में होगा। देखिए, सबसे पहले हम एक टहनी बनाएंगे। पहली बार तो रेखा बनाना बहुत ही सरल रहा, लेकिन दोबारा बनाते समय ध्यान रखते हैं यह कहीं चौड़ी और कहीं कम चौड़ी न होने पाए, आर पार बराबर चौड़ी रहनी चाहिए। देखिए, इस रेखा को देखते हुए दूसरी रेखा हम बना रहे हैं। अब देखिए, यहाँ पर एक फूल लगाएंगे। इसके लिए पहले पुष्प के बाह्य दल बना लेते हैं, जो कि कली की अवस्था में इसे बंद रखते हैं। अब देखिए, आगे एक पाइप समान रचना है और यहाँ से फूल खिला हुआ है। एक पंखुड़ी जो इस तरफ लौट आई है, दूसरी पंखुड़ी इधर जाएगी। फूल में एक बीच में छेद है, एक पंखुड़ी इधर हो गई, ऐसी ही बिल्कुल एक पंखुड़ी इधर आ गई। अब देखिए, एक ये हो गई और पांचवी पंखुड़ी ये हो गई। आगे देखिए, हमने नोक ना रख के हल्का हल्का गोल कर दिया है। इस तरह एक फूल बन गया। चूंकि इसका फूल छोटा होता है, अतः हम दूसरा भी बना सकते हैं। देखिए, एक फूल हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं। इसी टहनी के पास में देखिए एक और है, इसमें दूसरा फूल लगा हुआ है। वैसे ही बिल्कुल देखिए पाइप निकालते हैं। अब एक पंखुड़ी इसी टहनी की ओर लौट गई है, उसको पहले बना लेते हैं। शेष जगह में चार और बनाते हैं। देखिए, इस प्रकार दो पुष्प बन गए हैं। अब इसमें हम कलियां बना लेते हैं। एक कली देखिए हम इधर निकाल रहे हैं। ये टहनी यहाँ पर गई है, बीच में फूल आ गया है। आगे देखिए, यही टहनी बिल्कुल मालूम देनी चाहिए निकली हुई है।
फिर देखिए कली के बाह्य दल हैं जो कि संख्या में पाँच हैं, किंतु तीन हमें दिखाई दे रहे हैं, दो पीछे की ओर हैं। अब यहाँ से देखिए कली निकलती है, पहले कम चौड़ी, बीच में ज़्यादा चौड़ी होती है, आगे की ओर नुकीली है। ऐसी ही एक कली और कहीं बनाना चाहें तो और बना लेते हैं। देखिए बीच में जगह पड़ी हुई है, एक हम यहाँ पर भी बनाए ले रहे हैं। पहले देखिए कम चौड़ी, बीच में ज़्यादा चौड़ी, आगे फिर नुकीली हो गई है। बीच से इसको हल्का सा फाड़ दिया गया है जहाँ से खिलेगी। अब देखिए बची हुई जगह में इस प्रकार पत्तियाँ बनाते हैं कि पत्तियाँ कम से कम बनानी पड़े और हमारा आलेखन भर जाए। देखिए कैसे पत्तियाँ बना रहे हैं। पहले चलिए ऊपर यहाँ पर हम भरे दे रहे हैं इसको पत्तियों से। ध्यान रखते हैं इसकी पत्ती बीच में ना चौड़ी होकर आधे के इस पार सबसे ज़्यादा चौड़ी होती है। चलिए यहाँ पर हम इसको सबसे ज़्यादा चौड़ी रखेंगे। दूसरी रेखा देखिए धीरे धीरे इससे हम दूर करते जाते हैं और फिर आगे लाकर उसी में मिला देते हैं। ये पत्ती के बीच सिराएँ हैं जो कि पहले कोई ज़रूरी नहीं है, इनको हम डायरेक्ट रंगते समय रंग से ही बना देंगे। इसी प्रकार देखिए और कहाँ पत्ती बना सकते हैं, यहाँ पर जगह है, एक पत्ती बन सकती है। सबसे ज़्यादा चौड़ी यहाँ पर होगी। इस प्रकार देखिए यह हिस्सा भर गया है। अब देखिए यहाँ पर पत्तियाँ बनाते हैं। कभी-कभी हमें मुड़ी हुई पत्तियाँ भी बना देते हैं, देखने में अच्छी लगती हैं। सबसे चौड़ा हिस्सा यहाँ पर था और यहाँ से देखिए ये मुड़ गई पीछे की ओर।
और देखिए इस खाली जगह में एक पत्ती और बना देते हैं। इस प्रकार यह हिस्सा तो भर चुका है। अब देखिए यहाँ पर भी पत्ती बना सकते हैं हम। और यहाँ पर बना सकते हैं, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं कि बहुत पत्तियाँ बनाई जाएं। देखिए जहाँ पर नहीं पत्ती बनाना है, ज़्यादा जगह पड़ी है, वहाँ कुछ ऐसी आकृतियाँ बना देते हैं जो कि देखने में अच्छी लगती हैं और आसान होती हैं। ध्यान रखते हैं या तो इनकी चौड़ाई घटती जाए दोनों रेखाओं के बीच, या तो बढ़ती जाए, या फिर बराबर रहे। कहीं ज़्यादा चौड़ी और कहीं कम चौड़ी नहीं रखते हैं। पहले पत्ती चौड़ी होती जाती है, उसके बाद धीरे धीरे देखिए पतली होती जाती है। सबसे ज़्यादा चौड़ाई आधे के इस पार होती है। यहाँ पर देखिए ज़्यादा जगह खाली पड़ी हुई है, यहाँ भी ऐसे आकृति बना देते हैं। तो इस प्रकार देखिए बच्चों, लाल कनेर के पुष्प कलियों एवं पत्तियों पर आधारित आलेखन बनकर तैयार हो गया है।
अब इसको रंगना पड़ेगा। रंगने के लिए किसी एक रंग से हम धरातल रंग सकते हैं और पत्तियाँ टहनियाँ एक रंग से कर देंगे, पुष्प एक रंग से हो जाएगा। मान लीजिए हमने इसका धरातल पीले रंग से रंग दिया या पीले में सफ़ेद मिलाकर क्रीम कलर का भी रंग सकते हैं या फिर सफ़ेद में थोड़ा सा नीला मिलाकर आसमानी कलर से भी रंग सकते हैं। उसके बाद इसकी पत्तियाँ और टहनियाँ रंगते हैं जो कि हरे रंग से होंगी। रंग दो बना लेते हैं, जैसे आधी पत्ती हमने प्योर हरे से कर दिया तो आधी पत्ती हरा और पीला मिलाकर धानी से कर दिया। ऐसे ही एक टहनी हरे से हो गई, दूसरी धानी से हो गई। जो भी आकृतियाँ बनी हैं, दो आकृतियाँ बनी हुई, एक को हरे से कर दिया, एक को धानी से कर दिया। पुष्प को देखिए हमने लाल कर दिया। ये पिछला हिस्सा जो है इसको भी धानी कर देते हैं। इस प्रकार हमारा आलेखन कंप्लीट हो जाएगा। रंगने के बाद इन सभी रेखाओं को जीरो नंबर के महीन ब्रश से किसी गहरे रंग से, जैसे कि गहरे लाल से या लाल में हल्का सा काला मिलाकर महरून कलर बना लिया, उससे ब्रश से महीन महीन इनको हम फेर देते हैं। इस प्रकार हमारा आलेखन तैयार हो जाएगा। आपको यदि हमारा वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कर लें, अपने मित्रों को भी शेयर करें। धन्यवाद।